तो जैसा कि आपको पता कि कल प्रधान मत्री मोदी ने अपने मत्री मडल का अब तक असबसे बड़ा विस्तार और फिर बदल किया यह वीडियो उसी के बारे में है तो जो है नए अपडेटे इन्यूनिया ट्रेट मिनिस्टर से उसके बारे में है और क्या इंपॉर्टेंट रहा है यह वीडियो उसके बार में है अगर आप चैनल पर फर्स टाम है तो चैनल को सब्सक्राइब किजिए वीडियो के एंट तक जरूर देखेगा यह आपके किसी भी एक्जाम के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है और भी बहुत कुछ देखेंगे क्या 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 कॉन मंत्रिएं उन्हें शब्रत ली कर जिसमें से कि 15 कैळिनेट मिनिस्टर थे और 28 राजमंत्री शामिल थे और साथ राजमंत्री को प्रोमोट कर luat कर बनाय गया काल और यह अब तक सबसे बड़ा expansion था cabinet ministry में जो total prime minister को include करके अब जो council of ministers में total ministers हो गया है 78 तो 78 ministers हो गया है जिसमें से cabinet ministers है ministers of state जो राजमंतरी और जो राजमंतरी जिनका स्वतंतर प्रभार होता है यानि independent charge होता है independent तो ये सब कुछ इस वीडियो में हम देखेंगे तो क्या था news कल का 7 July 2021 को brought 36 new faces to his union cabinet and promoted 7 existing ministers और जो 12 पहले के जो कुछ मंतरी थें जो कुछ खास मंतरी इंक्लूडिंग रविशंकर प्रसाथ रमेश पोखरेंशांक प्रकास जावडेकर हर्श वर्दन थावर्चन गैलोत इन लोगों ने स्तीफा दिया कल जो 12 मंतरी थे मिनिस्टर्स उन्होंने कल अपना रेजिनेशन दिया और उन्हें कैबिनेट से हटाए गया था और 15 मिनिस्टर पे included in the union cabinet and 28 ministers as ministers of state कुल 43 मंतरियों ने कल राश्टपती भवन में कल शपत ग्रहन हुआ था ये सब कुछ देखेंगे क्या क्या था इस वीडियो में इंपॉर्टेंट था इस मतलब जो पॉर्टफोलिय देखेंगे तो सबसे पहले तो बात करते हैं प्राइम मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर के पास कौन सा पॉर्टफोलिय है और जो अधर इंपॉर्टेंट पॉर्टेंट पॉर्टफोलिय नहीं है वो सब कुछ प्राइम मिनिस्टर के पास होता है यह जो कैबिनेट एक्सपैंशन था इसमें में चीज यह था कि हर वर को प्रात्मिक्ता दिया गया था जो पाँच मंतरी अलप संखिक समुदाय से चुने गया थे जिसमें से एक मुस्लिम एक सिक क्रिस्चन और दो बहुत धर्म से थे 27 मंतरी OBC कैटेगरी से थे जिसमें से की 5 को कैबिनेट मंतरी का दरजा दिया गया 8 ST कैटेगरी से थे जिसमें से 3 को कैबिनेट मंतरी का दरजा दिया गया और 12 शिडियूल कास्ट थे जिनमें से की 2 को कैबिनेट मंतरी बनाए गया और इस cabinet में टोटल अब 11 महिला मंत्री हैं जिसमें से 2 को cabinet मंत्री बनाय गया और जो सबसे ज़ादा जो contribution है वो है उत्तर प्रदेश से है तो उत्तर प्रदेश विदान सबाग को मदे नज़र रखते हुए ये decision लिया गया जोसे ज़ादा उत्तर प्रदेश से मंत्री है कुल आठ मंत्री हैं उत्तर प्रदेश से और देखेंगे क्या क्या है तो सबसे पहला पोर्टफरिय जो बात करते हैं जोती राजीत ते सिंध्या जो की मदे प्रदेश से हैं इन्हें दिया गया नाकरिक उड़ेन मंत्री ministry of civil aviation आ जाहाद जलमाग मत्री और आयूश मत्राले दिया गया इन्हें फिर बात करते हैं नारायन राणे यह महारास्ट से हैं यह मुख्य मत्री रह चुके हैं महारास्ट के इन्हें दिया गया एकate Reverings ऑन दिया गया मंसुक मंदव्य यह पाले राजय मंत्री मंत्री अर्च में कि उस वज़े सी Marge नहें दिया गया जो स्वास्थ परिवार कल्यान मंत्राले और रसायन एवं उर्वरक मंत्राले दिया गया राम्चंद्र प्रिसाद सिंग, रर्शीपी सिंग जोकि जेडिव से हैं सांसद इन्हें दिया गया इस्पात मंत्राले का प्रभार ये भी cabinet में विरेंद्र कुमार इन्हें दिया गया मिनिस्ट्री ऑफ सोसेल जस्टिस और एंपार्मेंट सामजेक नियावम अधिकारिता मंत्राले पशुपाती कुमार पारस जोकी लोग जनशक्ती पार्टी से हैं इन्हें दिया गया मिनिस्ट्री फूट प्रोसेसिंग इंडस्ट्री खाद प्रसंसकरन उद्योग मत्री हर्दीप सिंगपूरी यह फिर से कैबिनेट में इंक्लूड हुए हैं तो पहले मिनिस्ट्र ऑफ स्टेट थे तो इनका भी अप्ग्रेडेशन हुआ है प्रोमोशन हुआ है कैबिनेट रैंक पर इन्हें दिया गया मिनिस्ट्र पेट्रोलियम और नैच्रल ग्यास मिनिस्ट कीशित्म रुपाला को बिए मिनिस्ट्री फिशरिस अनिमाल हस्बेंट्रिय मथसे पालन पशवपालन एवं देअरि और राज कुमार सेंह और के सिंह मिनिस्ट्री शीं औफ पावर मिनिस्ट्री ऑफ नीय ब्रेनेबल एनरजी दिए गया अ अनुराग इन्हेंक ठाकूर इ सब्सक्राइब कानून और नया मत्री मिनिस्ट्री अफ लौ एंड जस्टेस तो यह कैबिनेट मिनिस्टर्स के नाम थे नहीं चाहरे तो जिन 47 मिनिस्ट्रों ने शपत दिलाई गई कल उन्समें कल कुल 36 नहीं चाहरे थे तो अब कुल मिलाकर मोधी मंत्री में 77 मंत्रियों और उनको इंक्लूड करके टोटल काउंसिल और मिनिस्टर में कितने मंत्री हैं टोटल 78 तो एक साथ इतने मंत्रियों की इस्तिफिया भी हुआ और एक साथ जो फुल स्टेंथ है तो एस पर कंस्टिश तो जो एजटी जो पोर्टफोलिय यह है राजना सिंग का मिनिस्ट्री ओफ डिफेंस अमिशा को एक नय मंत्राले दिया गया मिनिस्ट्री ओफ कॉपरेशन तो कॉपरेशन की आया प्रिथक सहकारी मंत्राले दिया गया मतलब क्रिशी छेत्र और किसानों को आर्थिक मजब किया गया जो ministry of cooperation है यह दिया गया अमिश शाह को नितिन गटकरी को as it is ministry of road transport and highway पहले MSME भी था इनके पास निर्मला सितारामन को finance ministry of corporate affairs नरें सिंग तोमर as it is agriculture farmer अर्जुन मुंडा ministry of tribal affairs सुब्रमनेम जैशांकर as it is विदेश मत्राल external affairs इस्मृति रानी को women and child development ministry है प्यूश गोल को दिया गया ministry of textiles commerce industry and consumer affairs food and public distribution नए सिक्षा मत्री अब कोन हैंगे जो पहले थे रमेश पोकर रहने शांग अब होंगे धर्मेद प्रधान और ministry of skill development कॉशल विकास मत्राले प्रहला जुशी को क्या दिया गया माइन स्कोल्स और parliamentary affairs तो यह था और स्वतंत्र प्रभार जो cabinet देखे cabinet के अलावा जो minister of state होते हैं और minister of state independent मतलब इनके ओपर कोई भी मत्राले का coordination नहीं होगा तो राज मंत्री भी हैं दो minister of state लेकिन स्वतंत्र प्रभार के साथ तो जो है राव इंदर्जित सिंग्ग यह आप देख सकते मिनिस्ट्र अफ इस्टेट स्टाटिक्स्टिक्स और इंथे प्रोग्राम इंप्लिमेंटेशन मिनिस्ट्र इफ और जीदेंद्र सिंग इनके पास वही है तो वह दो मंत्री हैं राव इंदरजी सिंग और जीदेंद्र सिंग और बाकि के हैं मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स यह हो गया total 30 से cabinet मिनिस्टर कैबिनेट में total 30 मंत्री यह दो है इंडिपेंडेंट चार्च और 45 से मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स तो राज मंत्री है total 45 यह आप देख सकते हैं तो यह था जो वीडियो सारे नए चेहरे जो इंक्लूट किया गया है जो क्याइट एक्सपैंशन हुआ अब तक सबसे बड़ा था तो प्रधान मंत्री मोधी के कारेकाल में जो 2019 में सत्ता में उसके बाद ये पहला फेर बदल था इस मंत्राले में तो ये उसी के बारे में वीडियो था और टोटल कूल 11 महिला जो अभी क्याइट बतल्र मिनिस्ट्री में हैं घिसमेंसे दो कैबिनेट मंत्री जीसमें इसमेंसे मिनाक्षी लेखियों को इंक्लूट किया गया जो कि दिल्ली से हैं यह अब देख सकते हैं तो ये वीडियो था cabinet reshuffle पे जो नए चेहरे बनाए गए जिन ने शपत ग्रहन लिया कल राश्चपती भवन में उसके बार में ये वीडियो था I hope वीडियो आपको अच्छा लगाओगा, so thank you very much for watching, thank you